हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा चार में आज हमारा विषय है पर्यावरण अध्ययन और पाठ का नाम बसवा का खेत। तो चलिए मिलकर इस वर्कशीट को हल करते हैं। प्रश्न एक, खेती में इस्तेमाल होने वाले औजारों और मशीनों की पहचान कर चित्र के सामने उनका नाम लिखिए। तो पहला चित्र है ट्रैक्टर का, दूसरा है कोरिगे, तीसरा चित्र खूंटी का है और इससे अगला इलिगे। प्रश्न दो, फसल उगाए, उगाने के लिए कई तरह के काम करने होते हैं। चित्रों को देखिए और उनके सामने सही क्रम लिखिए। तो पहला चित्र है बीज बोना, तो ये आएगा नंबर दो पे। उससे अगला है खरपतवार निकालना, नंबर तीन। प्याज को निकालना, नंबर पाँच। प्याज को बोरियों में पैक करना, नंबर छः। बड़े पौधों की कटाई, नंबर चार। और एक मिट्टी को नरम करना। तो इस प्रकार हमारा सही क्रम होगा दो, तीन, पाँच, छः, चार, एक। प्रश्न तीन, जब हम सूखे पत्ते, बेकार कागज, गोबर, लकड़ी के टुकड़े, बचा हुआ भोजन आदि जमीन में दबाकर ऊपर से मिट्टी डाल देते हैं तो वह थोड़े समय बाद खाद में बदल जाता है। पौधे फसलों के लिए खाद का क्या महत्व है, बताइए। हरी खाद के उपयोग से न सिर्फ नाइट्रोजन भूमि में उपलब्ध होती है, बल्कि मृदा की भौतिक, मृदा यानी मिट्टी की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक दशाओं में भी सुधार होता है। मिट्टी में लाभदायक जीवाणुओं की संख्या बढ़ती है। अनेक जीवाणु मिट्टी से पोषक तत्व लेकर पौधों को प्रदान करते हैं। जीवाणुओं द्वारा वातावरण की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण भी होता है। प्रश्न चार, अवांछित पौधे जो फसल के साथ उग जाते हैं उन्हें खरपतवार कहते हैं। प्रश्न पाँच, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। प्याज जमीन के अंदर या बाहर उगता है? प्याज जमीन के अंदर उगता है। प्रश्न छः, किसान हमारे लिए फसल उगाते हैं, उनके प्रति आभार, कृतज्ञता प्रकट करते हुए अपने शब्दों में कुछ वाक्य लिखिए। हम लिख सकते हैं, किसान साल भर मेहनत करता है, अन्न पैदा करता है तथा देशवासियों को खाद्यान्न प्रदान करता है, किंतु बदले में उसे मिलती है उपेक्षा। वह अन्नदाता होते हुए भी स्वयं भूखा और अधनंगा ही रहता है। देश की उन्नति की तकदीर, किसानों की चमकदार तस्वीर। इसी के साथ ये आज की वर्कशीट पूरी होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।